हेलो स्टुडेंट्स, हाव आड़ यो नाव आइम गोईंग टो इस्टार्ट चैप्टर थ्री अबाउट अर्ली मैन यानि प्रारंभिक मनुश्य यानि पहले का आद्मी इसा माना जाता है या फिर ऐसा विश्वास किया जाता है कि मनुश्य का विकास लगभग 1500 मिलियन वर्स पहले हुआ था इस अवधि को प्रागेतिहासिक काल के रूप में जाना जाता है या प्रागेतिहासिक यूग के रूप में जाना जाता है मनुश्य के जीवन में उनके विकास से लेकर आधुनिक जीवन में आधुनिक जीवन तक बहुत सारे चेंज़े आएं मतलब पहले से लेकर अभी के समय में मनुश्य के जीवन में क्या है बहुत सारे चेंज़े आएं प्रिहिस्टोरिक में प्रागेतिहासिक मनुश्य अरली हुमें बीइंग्स मोर और लेस बिहाब्ड लाइक एनिमल्स यानि अरली हुमें पहले का जो आदमी था यानि प्रारंबिक मनुश्य बिहाब्ड लाइक एनिमल्स जानवरों की तरह मोर और लेस यानि जादा और कम जानवरों की तरह ही व्यवाहार करते थे अरली में लेड ए नुमेडिक लाइफ नुमेडिक लाइफ मिस खाना बदोस जीवन यानि प्रारंबिक मनुश्य खाना बदोस जीवन व्यातित करते थे वह भोजन और आश्रे की तलास में जगा जगा भटकता रहा वह पेडों के बीच पेडों की सखाव पर जंगल और घने जंगल और जानवरों के बीच रहता था evolution of man है देखिए पहले प्रारंबिक में man कैसा था उसके बाद धीरे धीरे बदला हुआ उनमें he collected fruits, berries, nuts, vegetables and honey for food उन्होंने भोजन के लिए fruits यानि फॉल, जामो, nuts, सबजिया और शहर एकतरित करते थे he also hunted animals for flesh उसने मांस के लिए जानवरों का भी शिकार किया the early man used stones which are sharpened for hunting and digging the ground for roots the early man used stones यानि early man, prerambic man, stones का यूज किया, पथर का यूज किया which were sharpened, यानि पथर को sharpened किया for hunting and digging the ground for roots मतलब for hunting उसने जानवरों को सिकार के लिए और गड़ा खोदने के लिए गड़ा में जरों को खोदने के लिए क्या किया पथर का यूज किया इस्तेमाल किया और शार्पिन करके पथर का यूज किया the prehistoric man never wore cloths to cover the body प्राइगातिहासिक आदमी अपने body को ढखने के लिए कोई कपड़ा नहीं पहंते there was a gradual development in man's life and his lifestyle changed to modern one मनुष्य के जीवन में gradually development धीरे धीरे विकास हुआ and his lifestyle changed और उसका lifestyle changed और उसका lifestyle changed हुआ modern one आधुनिक यू आधुनिक चे उसका lifestyle change होकर आधुनिक बन गया he learned to make better tools which made his hunting easier और उन्होंने बेहतर उपकरन यानि बेहतर टूल्स का निर्वान किया जिससे hunting जिससे hunting इस जिससे सिकार करना आशानी से हो जाए मतलब उन्होंने क्या किया पत्थर्स के सार्पेंट किया नुखिला बनाया और ताकि उससे जानवरों का सिकार करने में कोई प्रॉब्लम ना हो सिकार करना आज असान हो गया नाओ स्टुदेंट यू रिद इस पेज फिस पेज फिस पेज चैप्टर थी चैप्टर थी नेक्सट पेज इन एक्स्ट वीडियो के बाई स्टुदेंट्स स्टुदेंट लिए झाल असान हो